तो आज वीडियो बना रही हूँ चनए डाल के वड़ें जो कि भूती ज्यादा क्रशे लगते हैं चाटनी के साथ खाते हैं तो इसे बनाने श्टार्ट करते हैं तो इन यहां पर पेले ही सविरे के टाइम पर ही चनए डाल को भिगो दियाता है और अच्छे समय नहीं से दर दर असा पीस लेना है जादा बारिक बिल्कुल भी नहीं करना है तो देखें में या पी चना डाल को इस तरीके से पीस लिया है दर दर असा तो हम इसमें अब चैसे साथ हरी मिर्च बिल्कुल बारिक कट करके एड कर ली है थोड़ा सा बेसन बेसमें एड कर रही हूं बेसन आप अपने साफ से एड कर सकते हो कम ज्यादा जितना आपको पसंद है उतना तो इसके बाद में या पर डाल रही हूं भरके वन टेवल स्पून गरम मसाला तो होम बेड में आपके गरम मसाला लिया है जो कि मैंने इसकी वीडियो आपके साथ पेले ही शेयर कर दी है उसके बाद में आपके लिया है अख़्ा खड़ा धनिया जो की धनी की डोडी भी आप बोल सकते है वो में लिये तकरिबन टूटेबल स्पून भरके उसके बाद म पून ब्लेक पेपर ली है धाफ़ टी स्पून नमक टेस्ट का कोडिंग्स श्रीम ही अनो ब्लाइब तो पानि एड नहीं करना है हम इसको थिक थिक रखना है तो नमग हमारा पानी चोड़े है तो हम नबाक जब हम बनाने लग है तुरंथ हम नमक एड़े नहीं है और तु यह बिल्कुल में मत करना क्योंकि पानी छोड़ेगा जो भी हम मसालीस में एड करते हो पानी छोड़ते तो चलिए पेस्ट हमारा तयार है देखे कितना कलर्फुल सा बना है तो में यहां पे लिए है एक लोही की कडाही कोई सी भी आप पेंड ले सकते हो क्योंकि हम कर लिया है तो कम जादा आप अपने हिसाब से कर सकते हो तो मैंने यहां पी चेक करने के लिए एक वड़ी पेले ही डाल ली है तो मैं मैं आपको यह भी बताऊंगे किस तरीके से मिनी ने बनाई है बहुत ही सिंपल इसको चप्टी तरीके से बनाना कबाब का शेब देना बहुत ही सिंपल है जो हमने सबसे पेले इसमें डाला था ते सबसे पेले हो गया है तो मिडयम फिलेम पे अवे मिने hamdaling बनाना है इसलिए मेडियम से लो फिलेम हमने बनाइं है हाइ फिलेम बेलकुल भी नहीं करना है तो देखे मैं बता देते हूं किस तरीके से मेंने निने कभाब का शेप दिया और तो वह सिंपल वैंने सबसे पहले रांड बना लिया फिर इसको थे हमनेफींगर के हिल्फ का तो यह प्रड़ कर दिया है। अब हम इसे दो तीन नड़ के लिए चोड़ देंगे ताकि अंदर से बिलकुल क्रण्ची बनी रहे कच्छी बिलकुल भी ना रहे तो देख़ें मैं राउंड शेप इसका बना रही हूं तो इस तरीक़ से मैं एक हाथ में ले लिया है। और इस तरीक से बहुत सिंबल इसको बनाना देखी है help से दबाके महीने यह जैसे गुलाब जामूण लए सिंपल इसको जयादा तुसल है पेस्ट जादा थिं नहीं और पहले से हो चुकrences दों निकनलने बहुत ज्यादा चाईन ये मिल्स हम तो आगर चाहो सब्सक्राइब में नहीं सबढ़ा हैं बता इंद सब्सक्राइब में सब्सक्राइब Yuk तो यक सिट हो जाए छोड़ देना और फ्राइब करेंगे फिर जब हो जाए तब हम इने चेंज कर लेंगे कि को कि अत्मिषी अत्या प्लीपित तुब में इस तरीगे में हैं तुद्द कर रही हो है है कि अच्छे से दू चुके है सारे कोई हमे से चेंज कर लेंगे ये लोग फिलेंप पर हम इने दो-चार मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे ताकि अंदर सच्छे से बन जाएं और फिर उसके बाद फिर नसे डबल फ्राई करने वाले हैं तो एक बार तो हम इस तरीके से राउंड वाले शेप में फ्राइ कर लेंगे फिर इनको राउंड शेप को हम थोड़ा सा हाथ की हेल्प से दबाके इनके भी हम चप्टे कबाब टिकिया जो भी आप बोलना साते हो वो बनाएंगी इनकी ताकि अंदर से बिल्कुल भी कच्छे ना रहे हैं इसलिए आम इनका राउंड शेप नहीं रहने दें क्योंकि अंदर से यह जो कच्छे रहे जाते हैं जो कि अच्छे नहीं लगते हैं तो इनको फ्राइब होते हैं वो कम्क्लीट तीन से चार मिनट हो चुके तो अब मैं निकाल रही हूँ हूँ जो आमने राउंड वाले कबाब बनाए हैं उन्हें हम हाथ की थेली पे रखके इस तरीके से चप्टा कर लिया है मेंने और फ्राइय करने के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पे हमने जो कडाई रखी हूई है उनमें एड़ कर लेना है वो सारे ही कबाब हम हाथ की थेली पे कि लिए हम इने एसे छोड़ाय के लिए तो सारे कबाब हुए थे उरा फिलेम पर एसी देने देंगे तो कबा पॉड़ी हमारी बंखे तयार है तो निकाल अब पर कल लेंगे झा अन्य वड़िश ौड़ कर लिए हाप इन्हें देख सकते हो कितने टेश्टी से। लग रहा है, मज़धार से जब खा सकते हो। तुन में लेमन जूस एड करके खा सकते हो। फिल हाल मैंने इस तरिके। सोस आज़ा नहीं रखे, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा जल्दी में हूँ से्क्सान से तो राउन्ड शेफ वाला रख लिया था तो राउन्ड वाला ही मैंने आपको तोड़ के दिखाया है जो गोल हमने बनाए था तू बहुत ज्याद़ क्रंच से बने हैं बहुत ही ज्याद़ टेस्टी बने बस में आपको बता नहीं सकती यह बोल सकती हूँ आप भी अपने घर पे तो शेर करना ज़्याद से ज़्यादा अपने रिष्टेदारों के साथ दोस्तों के साथ और अगर आपने शीबो लोग को अभी तक सब्क्राइब भी नहीं कर रहा हो तो जल्दी से सब्क्राइब करें बेल आइकन पर प्रेज करना ना भूलेगा और अगर आपको किसी भी टोपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कोमेंट के जरिए बता सकते हो किस टोपिक पर आपको वीडियो चाहिए इंशाल्ला मैं कोशिश करूँगी कि मुझे टोपिक पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँ और आपको खुश रखूँ तो मैं फिर मिलती हूँ एको नई भेतरीन वीडियो के साथ तक तक के लिए अल्ला आफीस बाई